मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूँगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊँगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूँगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो इस WhatsApp नंबर पर मैसेज सेंड कर सकते हैं। तो यहां पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायरिश शेप में नजर आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो काफी अच्छी थिकनेस इनकी फिंगर्स में नजर आ रही है। आप देख सकते हैं यहां से यह जो बेस फैलेंजेस हैं फिंगर्स के काफी थिक हैं, मीडियम लेंथ में है इनकी फिंगर्स, और इनकी जो सूर्य फिंगर है वो अच्छी लंबाई में नजर आ रही है। फिंगर्स का थिक होना इंडिकेट करता है कि ऐसे व्यक्ति के भीतर काफी अच्छी एनर्जी एंड स्टेमिना रहेगा। और अगर सूर्य फिंगर अच्छी लेंथ में हो, यह जो फिंगर है इसको हम अपोलो या सूर्य फिंगर कहते हैं, यह फिंगर अगर अच्छी लंबाई में हो तो ऐसे व्यक्ति का सोशल सर्कल काफी अच्छा रहता है। साथ ही साथ काफी अच्छी क्रिएटिव टाइप की क्वालिटीज, आर्टिस्टिक क्वालिटीज भी ऐसे नेटिव के भीतर रहती हैं। अगर हम बात करें इनकी शनि फिंगर की, यह जो फिंगर है शनि फिंगर कहलाती है। अगर शनि फिंगर की लंबाई अच्छी हो तो नेटिव मेहनती नेचर का होता है, डिसिप्लिन को फॉलो करने वाला होता है और अपनी इन्हीं क्वालिटीज की वजह से काफी अच्छी तरक्की पाने में भी कामयाब हो जाता है। अब बात करते हैं इनकी इंडेक्स फिंगर की, यानी कि गुरु फिंगर। यह थोड़ी सी झुकी हुई, अगर हम इसको देखें तो इस फिंगर का झुकाव इस तरफ को होता हुआ नजर आ रहा है और इसी तरह से कुछ झुकाव सूर्य फिंगर का भी शनि फिंगर की तरफ। जब सभी फिंगर जिस तरह से झुकती हैं शनि फिंगर की तरफ तो नेटिव के भीतर थोड़ी वैराग्य की भावना भी हो सकती है। मरकरी फिंगर की बात की जाए तो मरकरी फिंगर यहाँ पर थोड़ी शॉर्ट नजर आ रही है। अगर हम कंपेयर करते हैं बाकी फिंगर के मुकाबले तो काफी नीचे रहती हुई, और इंडेक्स फिंगर की थिकनेस अच्छी है जिस वजह से यहाँ पर इनकी जो लीडरशिप क्वालिटीज है अच्छी रहेंगी। थोड़ा सा प्रभाव रहता है जब यह फिंगर साइज में कम हो जाए, लेकिन अगर हम बाकी फिंगर से कंपेयर करें तो मरकरी फिंगर यहाँ पर काफी लो सेट होती हुई, यहाँ से आपको नजर आएगा लो सेट होना इस फिंगर का, क्योंकि बाकी के अगर हम एक रेखा ड्रॉ करते हैं, आपको दिखाना चाहूंगा यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ कर कर, तब आपको यह चीज काफी क्लियर मालूम होगी कि फिंगर्स को लो सेट किस तरह से चेक किया जाता है। अगर मैं यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ करता हूं तो यह कुछ इस तरह की एक लाइन बन रही है।
जिसमें आप देख सकते हैं ये तीनों फिंगर्स एक सीध में आएँगी, बिल्कुल यहाँ से बिल्कुल एक सीध में नजर आएँगी आपको, जबकि ये फिंगर यहाँ पर नजर आ रही है। सेटिंग जो फिंगर की है काफी नीचे है। तो मरकरी फिंगर का लो सेट होना यहाँ पर इंडिकेट करता है शाई नेचर को। ऐसे व्यक्ति बहुत जल्दी ओपन अप नहीं हो पाते। बेशक कम्युनिकेशन स्किल्स में कोई प्रॉब्लम नहीं है, यहाँ पर कम्युनिकेशन स्किल्स यहाँ पर अच्छे नजर आ रहे हैं क्योंकि फिंगर की लंबाई में कमी नहीं है, लेकिन या फिंगर लो सेट है तो हेजिटेशन वाली नेचर रहेगी। ऐसे नेटिव जल्दी से सोसाइटी में ओपन अप नहीं हो पाते। अब बात करते हैं फिंगर्स के ऊपर बनने वाली रेखाओं की। यहाँ पर आपको बहुत सारी सीधी खड़ी रेखाएँ नजर आएँगी। कुछ इस तरह की सीधी खड़ी रेखाएँ इनके लगभग सभी फैलेंजेस के ऊपर नजर आ रही हैं। ऐसी रेखाओं का होना बहुत अच्छा माना जाता है। ऐसी रेखाएँ होने से जो नेटिव होता है बहुत ही मिलनसार नेचर का होता है, काफी अच्छा स्वभाव ऐसे व्यक्ति का रहता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को, उसके बाद इनकी सभी रेखाओं को भी चेक करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मरकरी जो माउंट है थोड़ा सा लो सेट जरूर है, लेकिन मरकरी रेखा मौजूद है, जिस वजह से बिजनेस एक्यूमेन को स्ट्रेंथ मिलती है। यह जो एक रेखा है आप देख सकते हैं नीचे से ऊपर की तरफ जाती हुई, उसके साथ साथ एक और रेखा जो थोड़ी सी ओवरलैप्ड है, यहाँ पर इसमें ओवरलैपिंग हो रही है, लेकिन यह रेखा कंप्लीट इस तरह से मरकरी माउंट की तरफ बढ़ रही है। इस तरह की रेखाएँ अगर मौजूद हों तो ऐसे व्यक्ति का बिजनेस एक्यूमेन अच्छा हो जाता है। तो यहाँ पर अगर ओवरलैपिंग आ जाए इस तरह से, यहाँ पर अगर ज्यादा ओवरलैपिंग हो तो ज्यादा दिक्कतें होती हैं हेल्थ को लेकर, लेकिन अगर एक आधी ओवरलैपिंग भी होती है तब भी डाइजेस्टिव सिस्टम थोड़ा सा खराब व्यक्ति का रह सकता है। और ओवरऑल अगर देखा जाए इनके जो इनका माउंट है मरकरी का, उसके ऊपर कुछ खड़ी रेखाएँ भी मौजूद हैं। आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूँगा इन रेखाओं को। इस एरिया में आपको कुछ खड़ी रेखाएँ नजर आएँगी। इस तरह की रेखाओं का होना व्यक्ति के बिजनेस एक्यूमेन को स्ट्रॉन्ग करता है। बेशक यहाँ पर शाई नेचर है, लेकिन बिजनेस करने की क्षमता ऐसे व्यक्ति के भीतर काफी अच्छी रह सकती है। और अगर हम बात करें इनके सूर्य माउंट की, सूर्य माउंट यहाँ पर हल्का सा फ्लैट होता हुआ, लेकिन एक पूर्व पुण्य रेखा इनके सूर्य माउंट की तरफ बढ़ती हुई जो बहुत ही अच्छे रिजल्ट देती है। आप देख सकते हैं यहाँ से एक रेखा कुछ इस तरह से इस एरिया तक, इस तरह की रेखा को पूर्व पुण्य रेखा का नाम दिया जाता है। दोस्तों अगर ऐसी रेखा हाथ में क्लियरली मौजूद हो तो ऐसे व्यक्ति अपने पूर्व जन्मों के पुण्य कर्मों की वजह से लाभ पाते हैं। सोसाइटी में काफी अच्छा नेम एंड फेम ऐसे व्यक्ति को मिलता है और खास तौर पर 40 के आसपास की एज के बाद ऐसे व्यक्ति का भाग्य उदय होता है और सोसाइटी में काफी अच्छा नेम एंड फेम ऐसे व्यक्ति 40 की एज के बाद पाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं यह रेखा आगे भी कंटिन्यू है, अच्छी रेखा है। थोड़ा सा ये माउंट फ्लैट है, दब रहा है, जिससे थोड़ा यश कम हो सकता है, लेकिन ओवरऑल पिछले जन्मों के पूर्व पुण्य कर्मों की वजह से इनको लाभ मिलेगा और काफी अच्छा नेम एंड फेम पाने में यह कामयाब रहेंगे। अब बात करते हैं इनके शनि माउंट की। आप देख सकते हैं शनि माउंट का एरिया अंदर की तरफ दब रहा है। शनि माउंट अगर दब रहा हो तो नेटिव को काफी मेहनत करनी पड़ती है। लाइफ में हार्ड वर्क जो है बढ़ जाता है, बिना हार्ड वर्क के कुछ भी प्राप्त नहीं होता। भाग्य के बल पर सब कुछ नहीं मिल पाता ऐसे व्यक्ति को जिनका शनि माउंट दब रहा हो। लेकिन अगर भाग्य रेखा मौजूद हो तो कंफर्ट रहते हैं लाइफ में। आप देख सकते हैं यहाँ पर एक लंबी भाग्य रेखा इनके हाथ में नजर आ रही है। यहां से भाग्य रेखा शुरू हो रही है और कुछ इस तरह की यह भाग्य रेखा, और इवन इस एरिया में भी यह रेखा थोड़ी ओवरलैपिंग के बाद नजर आ रही है। इस तरह की भाग्य रेखा अगर यहां पर भी मौजूद हो, यानी कि यह जो एरिया रहता है अपर एरिया, यहां पर भी भाग्य रेखा हो तो ऐसे नेटिव की जो इनकम है वो ओल्ड एज में भी बरकरार बरकरार रहती है और ऐसा व्यक्ति ओल्ड एज में एज में भी धन कमाता रहता है। तो यहाँ पर यह पॉजिटिव चिन्ह है। काफी अच्छी लंबी भाग्य रेखा इनके हाथ में नजर आ रही है और भाग्य रेखा कुछ कट रही है कई जगहों से, हल्की हल्की रेखाएं इसको टच कर रही हैं, इनकी वजह से थोड़े अप्स एंड डाउन्स रहेंगे, लेकिन एक लंबी भाग्य रेखा का होना इनको लाभ जरूर देगा। अब बात करते हैं मनी ट्रायंगल की। तीन रेखाओं से दोस्तों मनी ट्रायंगल बनता है। सबसे पहली रेखा तो यही है जो नीचे से ऊपर की तरफ बढ़ रही है। दूसरी रेखा यह रेखा है जिसको हम मस्तिष्क रेखा कहते हैं। तीसरी रेखा यह है जिसको हम कहते हैं मरकरी यानी कि बुध की रेखा। तो इस रेखा में थोड़ी सी ओवरलैपिंग, यहां से हल्का सा मनी ट्रायंगल खुला हुआ, लेकिन मनी ट्रायंगल का बनना ही यहां पर अपने आप में बहुत अच्छा योग है। ऐसे नेटिव जिनकी सभी उंगलियां आपस में सटी हुई हों, जैसे आप यहां पर देख सकते हैं उंगलियों के बेस फैलेंजेस को बिल्कुल सटी हुई उंगलियां हैं, बहुत गैप्स नजर नहीं आ रहे, मनी ट्रायंगल बन रहा हो हाथ में, यहां पर आपको मनी ट्रायंगल नजर आ रहा होगा। ऐसी चीजें हाथ में हो तो ऐसा व्यक्ति धन के मामले में लकी होता है, काफी अच्छा धन अकमुलेट कर लेता है, बेशक लाइफ में हार्ड वर्क भी रहता है। आगे बात करते हैं इनके गुरु माउंट की। आप देख सकते हैं बृहस्पति माउंट का एरिया कितना प्रोमिनेंट है, काफी बड़ा बृहस्पति माउंट यहाँ पर। ऐसे नेटिव काफी ज्यादा स्पिरिचुअल माइंडेड होते हैं। खासतौर पर यहाँ पर अगर देखें एक ट्रायंगल की फॉर्मेशन भी बनती हुई, किसी भी माउंट के ऊपर ट्रायंगल बन जाए तो उसके गुणों को और बढ़ा देता है। तो यहाँ पर गुरु माउंट के ऊपर ट्रायंगल का बनना व्यक्ति को धार्मिक नेचर का बनाएगा। ऐसे व्यक्ति नॉलेजेबल होते हैं, काफी अच्छा ज्ञान हासिल करते हैं और अपने नॉलेज को शेयर करना भी पसंद करते हैं। थोड़ी वैराग्य की भावना, स्पिरिचुअलिटी इनके भीतर ज्यादा रहेगी। बृहस्पति माउंट का अच्छा होना फैमिली की तरफ से सुखों को भी बढ़ाता है। अब बात करते हैं इनके इनकी लाइन ऑफ हार्ट की, आप देख सकते हैं हार्ट की लाइन कुछ इस तरह से, और एक स्ट्रेट लाइन चलती हुई और एक लाइन इस तरफ को चलती हुई, इस तरह का विष्णु चिन्ह यहाँ पर लगभग बनता हो। थोड़ा सा गैप जरूर है इस एरिया में, लेकिन फिर भी यहाँ पर एक विष्णु चिन्ह की फॉर्मेशन होती हुई, जिनकी भी हथेली पर ऐसा विष्णु चिन्ह बनता है, ऐसे व्यक्ति लाइफ में काफी अच्छी तरक्की कर पाते हैं। लेकिन अगर ऐसा व्यक्ति गलत रास्ते पर चलकर पैसा कमाने की कोशिश करे तो बहुत दिक्कत हो जाती है और लाइफ में अड़चने आ जाती हैं। तो जिनके भी हाथ पर इस तरह का वी बन रहा हो हार्ट लाइन के एंड में, उन्हें हमेशा यही सजेस्ट करता हूं कि सही तरीके पर चलते हुए अच्छे कर्मों से ही धन कमाएं, तभी लाइफ में उन्हें तरक्की मिलेगी। आगे आप देख सकते हैं इस रेखा में हल्की सी यहाँ पर यह रेखा डबल होती हुई आइलैंड जैसी फॉर्मेशन बनती हुई, कुछ छोटी-छोटी ब्रांचेस भी हैं जो नीचे की तरफ चल रही हैं, तो थोड़ी दिक्कतें रह सकती हैं हार्ट की हेल्थ को लेकर, लेकिन कोई मेजर इशू यहाँ पर नजर नहीं आ रहा। अब बात करते हैं इनकी line of line of mind की। माइंड की लाइन बहुत अच्छी और लंबाई भी नजर आ रही है, कुछ इस तरह की लंबी माइंड की लाइन काफी शार्प माइंड को इंडिकेट करती है। ऐसे व्यक्ति की मेमोरी काफी अच्छी रहती है। ऐसे व्यक्ति अपनी शार्प माइंड होने की वजह से ही लाइफ में तरक्की करते हैं। इस तरह की लंबी लाइन होने का कई बार नुकसान भी होता है दोस्तों, क्योंकि ऐसे व्यक्ति मूव ऑन जल्दी नहीं कर पाते, पुरानी बातों को भूल कर आगे बढ़ना पड़ता है लाइफ में, जो इनके लिए थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। अदरवाइज कोई मेजर इशू यहाँ पर इनकी माइंड लाइन के जरिए नजर नहीं आ रहा। अब बात करते हैं लाइफ लाइन की। आप देख सकते हैं लाइफ लाइन को काफी अच्छी लेंथ में यह रेखा, लगभग इस तरह की लंबी रेखा होने से ऐसे व्यक्ति की जो एज है काफी रहती है, लगभग 80 के आसपास की एज। और यह जो रेखा आपको नजर आ रही है, यह रेखा मंगल रेखा कहलाती है। इस तरह की रेखा होने से ऐसे नेटिव अपनी लाइफ में काफी अच्छा, काफी अच्छी प्रॉपर्टी बना पाने में कामयाब रहते हैं। प्रॉपर्टी के मामले में यह रेखा बहुत लकी होती है, लेकिन थोड़ा अग्रेसिव भी बनाती है नेटिव को। उसके साथ साथ एक रेखा आपको और नजर आएगी, यहाँ पर एक हल्का सा चिन्ह आपको इस तरह से बनता नजर आएगा, जिसको हम फिश का साइन कहते हैं। इस तरह का चिन्ह अगर केतु माउंट के ऊपर बन रहा हो तो ऐसे व्यक्ति को इनहेरिटेड वेल्थ भी मिल जाता है। अचानक से धन लाभ होने की संभावनाएं लाइफ में रहती हैं। पुरखों की कोई जमीन जायदाद है वो हिस्से में आ सकती है, या इंश्योरेंस का पैसा मिल सकता है। कुछ इस तरह से सडन वेल्थ गेन्स होने की संभावनाओं को भी इस तरह का चिन्ह बढ़ाता है। और आप देख सकते हैं बहुत सारी बारीक रेखाएं, ऐसी रेखाएं शुक्र माउंट के ऊपर मौजूद हों तो यह प्रॉब्लम क्रिएट करती हैं मैरिड लाइफ को लेकर। मैरिज से संबंधित दिक्कतें ऐसे व्यक्ति को आ सकती हैं, मैरिज में डिले होना या आफ्टर मैरिज दिक्कतें, थोड़ी सी स्टेबिलिटी की प्रॉब्लम होने की संभावनाओं को बढ़ाता है इस तरह का वीनस माउंट। और चंद्र माउंट की बात करें तो काफी सारी रेखाएं इसके ऊपर भी नजर आ रही हैं। शॉर्ट डिस्टेंस ट्रैवलिंग को इंडिकेट करती हैं, ऐसे व्यक्ति बहुत ट्रैवल करते हैं। साथ ही साथ एंग्जाइटी की प्रॉब्लम का भी ऐसे नेटिव को सामना करना पड़ता है जिनके चंद्र माउंट के ऊपर बहुत सारी रेखाएं हों। इसी के साथ साथ अपर जाने वाली रेखाएं, इस तरह की रेखाएं अगर मौजूद हों और लाइफ लाइन से कोई ऐसी रेखा निकलकर मून तक पहुँच रही हो तो ऐसे व्यक्ति लाइफ में विदेश यात्राएँ भी करते हैं, लंबी दूरी की यात्राओं के योग भी खुलते हैं। तो दोस्तों, यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊँ, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।